नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel sk agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोयाबीन मंडी भाव से जुड़ी एक नई मंडी रिपोर्ट के लेकर, जिसमें सोया डीओसी आयात की डेडलाइन बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। अगर ऐसा होता है तो सोयाबीन के भाव लंबे समय तक यही बने रहेंगे, इसमें किसी भी प्रकार का उछाल देखने को नहीं मिलेगा। क्या है पूरी रिपोर्ट, आइए इस वीडियो में जानते हैं। उससे पहले ही आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए। पोल्ट्री इंडस्ट्री ने केंद्र सरकार से सोया डीओसी आयात की डेडलाइन बढ़ाने की मांग की है। इंडस्ट्री का कहना है कि सरकार ने जो 12 लाख टन सोया डीओसी के आयात की अनुमति दी थी, उस कोटे को पूरा करने के लिए डेडलाइन बढ़ाने की ज़रूरत है। हालांकि पोल्ट्री उद्योग के इस मांग की किसान संगठनों ने पुरजोर विरोध किया है। उनका कहना है कि जब हम आयात ही करेंगे तो आत्मनिर्भर भारत का सपना कैसे पूरा होगा। साथ ही किसानों ने कहा है कि आयात की अनुमति से हम पहले से ही काफ़ी नुकसान झेल चुके हैं। दरअसल सरकार ने पहली बार जी एम डी ओ सी आयात की मंजूरी दी थी। इस अनुमति के बाद से सोयाबीन की कीमतों में भारी गिरावट आई है। तब सोयाबीन दस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल से अधिक दरों पर बिक रहा था। सोयाबीन की बढ़ी हुई कीमतों के कारण डीओसी के भाव भी बढ़े हुए थे। पोल्ट्री उद्योग ने आयात की मांग की थी, जिसे सरकार ने स्वीकार कर लिया था। आयात की अनुमति के बाद से सोयाबीन की कीमतें काफ़ी तेज़ी से नीचे आई है। कुछ हिस्सों में यह न्यूनतम समर्थन मूल्य से भी कम दरों पर बिका। अब एक बार फिर पोल्ट्री उद्योग ने आयात की समय सीमा को बढ़ाने की मांग की है, पर किसान यहां पर नाराज़ दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना यह है कि ये मांग कुछ औद्योगिक घरानों को लाभ पहुंचाने के लिए की जा रही है, यह किसानों के हित में नहीं है। एक खबर के मुताबिक all India poultry breeders association के अध्यक्ष बहादुर अली ने पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्रालय को पत्र लिखकर सरकार से स्वीकृत 12 लाख टन डीओसी के आयात को पूरा करने के लिए समय सीमा में बढ़ोतरी की मांग की है। उनका कहना है कि सोयाबीन के बढ़ते दाम के बीच आयात को पूरा करने के लिए डेडलाइन में बढ़ोतरी जरूरी है। एसोसिएशन के आयात की समय सीमा 31 मार्च 2022 तक बढ़ाने के साथ ही कमोडिटी एक्सचेंजों पर सोयाबीन के व्यापार पर प्रतिबंध और जमाखोरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई जैसे कदम उठाने की भी मांग की है। लेकिन यहाँ पर जो किसान संगठन है वो सरकार के इस फैसले के खिलाफ है, क्योंकि किसान संगठनों का यह कहना है कि अगर सरकार आयात को बढ़ाने की डेडलाइन बढ़ा देती है तो ऐसे में सोयाबीन का आयात होता रहेगा और जो मांगे हैं वो घरेलू मांग जो है आयात से पूरी हो जाएगी। तो देश में जिन किसान भाइयों के साथ जिन सोयाबीन जिन्होंने कमाई है उनको अच्छा मार्केट यहाँ पर नहीं मिल पाएगा। तो यहाँ पर देखना यही होगा कि अगर सरकार जो है पोल्ट्री उद्योग के इस मांग को अगर एक बार फिर स्वीकार कर लेती है तो कुछ लंबे समय तक सरकार सोयाबीन के भाव में हमें तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी। तो उम्मीद है आपको ये रिपोर्ट ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।